अगली खबर में बात करते हैं इन दौर की जहां मन्नत के बाल एक बच्चे के लिए मुसीबत बन गए टीचर ने उसके बाल कटवाने का फर्मान जारी किया इसके लिए टीचर ने ऐसा तरीका अपनाये जिस पर बवाल खड़ा हो गया इन दौर के बच्चपन प्ले इसकूल में चौकाने वाला मामला सामने आया है यहां तीन साल के बच्चे के हाथ पर टीचर ने लिख दिया कट योर हैर यानि आपके बाल कटवाओ जब बच्चा स्कूल से घल लोटा तो परिवार के लोग उसके हाथ पर ये लिखा देख आश्चर में पढ़ गए इसके बाद परिवार ने स्कूल पहुँच कर इस बात का विरोज जताया परिजनों का ये भी आरोप है कि कुछ महीने पहले भी बच्चे के नाखून को लेकर ऐसी बात लिखी गई थी दरसल ये मामला इंदौर के राजेन नगर छेत में सिर्थ प्ले स्कूल का है यहाँ एक प्रॉपर्टी वेफसाई का तीन साल का बेटा पढ़ता है बुद्धवार को बच्चा स्कूल पहुचा यहाँ क्लास में भी बैठा क्लास में पढ़ाई भी हुई मगर टीचर ने बच्चे के बड़े बाल देखे तो उनसे रहा नहीं गया और उसके हाथ पर बाल कटवाने के हिदायत लिखी परिवार के लोगों ने बटाये कि बुद्धवार को जब बच्चा स्कूल से घर लोटा तो उसके हाथ देखे वे भी चौक गये उसके एक हाथ पर कट योर और दूसरे हाथ पर हेयर लिखा था यानि cut your hair इस तरह से बच्चे के हाथ पर cut your hair लिखने का क्या मतलब है उसके दोनों हाथों पर इस तरह लिखने से हमारे बच्चे के फ्रेंड भी उसका मजाग बना रहे थे परिवार का कहना है कि स्कूल टीचर के इस तरह हरकत गलत है इस संबन में बच्चे के पता स्कूल पहुचे और उन्होंने इस विशय पर स्कूल मनेजमेंट से चर्चा की स्कूल के प्रिंस्पल पियूस जैन का कहना है कि जब ये बात उनके नौलेज में आई तो उन्होंने टीचर को डाट भी लगाई और उन्हें आगे से इस तरह की हरकत ना करने के हिदायत भी दी साथ ही उन्होंने कहा कि इस संबन में जब बच्चे के पता स्कूल में आय थे तो टीचर ने उन्हें सौरी भी कहा है अगर बच्चे के पेरंस कहेंगे कि टीचर पर कोई कारवाही की जाये तो हम भी करने के लिए तयार हैं हलाकि वे इस हरकत को माननी भूल बता रहे हैं तीन साल के मासूम के पिता ने ये आरोब भी लगाया है कि कुछ माँ पहले भी बेटे के हाथ के नाखून बड़े होने पर इसी तरह से हातों पर नाखून काटने की बात लिखी गई थी मगर उस वक्त उन्होंने इस हरकत पर ध्यान नहीं दिया था जब ये दूसरी बार ऐसा हुआ तो उन्होंने इस संबन में स्कूल मनेजमेंट से चर्चा की इधर स्कूल प्रिंस्पल का कहना है कि हातों पर लिखने की हरकत पहली बार ही हुई है इसके पहले जो बच्चे के पिता कह रहे हैं वह बात गलत है पिता के बेटे ने कहा कि तीन साल के बेटे के मननत के बाल है इसलिए उन्होंने उनके बाल नहीं कटवाए है सरंकुर में उनकी कुल देवी में भैसवा माता यहां पर मननत के बाल उतरवाते हैं इसलिए अभी तक उन्होंने बेटे का मुंडन नहीं करवाया है इसके साथ ही पिता ने स्कूल मनेजमेंट को ये भी कहा कि अपने मेरे बेटे के हाथ पर तो लिख दिया मगर आप किसी और के बच्चे के साथ ऐसा ना करें दुनिहन के रूप में चारचांद लगाए गमगड़िया समगड़िया प्यार के रिष्टे को और गहरा बनाए समगड़िया आभुषण का चादू है छाए समगड़िया आभुषण समगड़िया आभुषण